Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस video में हम पढ़ेंगे आइडियोलॉजीज के बारे में। आइडियोलॉजीज में भी हम पढ़ेंगे Marxism के बारे में। सुनो मेरी बात यहां पे बहुत अच्छे से सुनो। अंकल हैं कार्ल मार्क्स, इन्हें प्रणाम करो, ठीक। यहां से अब जो आइडियोलॉजीज आप पढ़ोगे, इन आइडियोलॉजीज की सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा है। आप लोगों ने Political Science लिया है, इंटरेस्ट से ही लिया होगा, ठीक है। ऐसा नहीं घर वालों ने डंडे मारे होंगे बोला कि Political Science लो, आपने इंटरेस्ट से लिया है। तो मेरी एक बात सुनो कि इसे इंटरेस्ट से ही पढ़ना, ठीक है। और अगर जिस दिन आप इंटरेस्ट से पढ़ना चालू कर दोगे तो एक भी दिन ऐसा नहीं लगेगा कि आप पढ़ रहे हो, आप एंजॉय करोगे सब्जेक्ट को, ठीक है। अब ताली बजाओ इसी बात पे और आगे की कहानी समझो कि being a student of political science आप लोगों को आइडियोलॉजीज पे क्लैरिटी होना, एक आइडियोलॉजिकल नॉलेज होना, ठीक है, कि क्या Marxism है, क्या नेशनलिज्म है, क्या कम्युनिज्म है, क्या कम्युनलिज्म है, क्या सोशलिज्म है, क्या कैपिटलिज्म है, क्या लिबरलिज्म है। दुनिया भर के जितने भी जो शब्द आते हैं ना, ये शब्द नहीं है, ये अपने आम अप, मतलब अपने आप में क्या होते हैं, ग्रेनेड होते हैं। पूरी आइडियोलॉजी होती है और फूटते हैं ना तो रेवोल्यूशन आते हैं, ठीक है। ये फूटते हैं तो रेवोल्यूशन आते हैं। लिबरलिज्म आइडियोलॉजी इमर्ज हुई, फ्रेंच रेवोल्यूशन देखा आपने, ठीक है। ये Marxism आइडियोलॉजी आएगी, आप रशिया में रेवोल्यूशन देखोगे, सोशलिज्म, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि आइडियोलॉजीज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, आप पॉलिटिकल इवेंट्स देखते हैं कि देश में जो भी हो रहा है सारी चीजें हो रही हैं, ठीक है। टीवी एंकर जो रहते हैं तो लड़ रहे होते हैं आपस में, ये लेफ्टिस्ट है, राइटिस्ट है, ठीक है, मारा पीटी नहीं करते, बाकी सब कर लेते हैं वो। तो इस सेंस में अगर आप देखोगे ना तो ये सारी चीजें जो होती है कहीं ना कहीं एक सोच से होती है, और जो सोच जो होती है ना तो वो किसी ना किसी आइडियोलॉजिकल स्कूल से अलाइन होती है, ठीक है। तो किसी ना किसी आइडियोलॉजिकल स्कूल से अलाइन होती है, तो हम उन आइडियोलॉजीज को समझेंगे। देखो ये टॉपिक आपको स्पेसिफिक नहीं दिया है बुक में, लेकिन मैं आपको स्पेसिफिक क्यों पढ़ा रहा हूं, क्योंकि आइडियोलॉजीज के पर्सपेक्टिव से जैसे आपको फेमिनिज्म के बारे में भी कुछ आइडिया मिल जाएगा। लिबरलिज्म आपने पिछले chapter में पढ़ लिया है, फिर है लिबरलिज्म थोड़ा सा, ठीक है। तो वो लिबरलिज्म आपको मैं इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से समझाने की कोशिश करूंगा। तो हम क्या करने वाले हैं, सब्सिक्वेंटली चार आइडियोलॉजीज को समझेंगे, Marxism को, लिबरलिज्म को, सोशलिज्म को और कैपिटलिज्म को, ठीक है। Marxism और सोशलिज्म भाई बहन बना दो आप, ठीक है। लिबरलिज्म और कैपिटलिज्म को भी आप दोस्त बना सकते हो, ठीक है, कोई कहीं ना कहीं तक जुड़ते हुए हैं ये, ठीक। और उसके बाद में अगली इंपॉर्टेंट चीज क्या रहेगी कि फेमिनिज्म एक आइडियोलॉजी भी है, तो फेमिनिज्म को भी समझेंगे हम, फेमिनिज्म को अपने आप में अलग तरीके से समझेंगे, ठीक है। तो ये सारी आइडियोलॉजीज जो है ना, ये आइडियोलॉजीज को आप इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से देखने की कोशिश करना, ठीक। इन आइडियोलॉजीज को इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से देखने की कोशिश करना कि इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से कैसे ये आइडियोलॉजीज एक दूसरे से अलग है, क्या कहना चाहती है, आपको एक बेसिक आइडिया मिल जाएगा। आगे समझ में ये एसेंस था। अब आगे बढ़ते हैं, देखो तो Marxism जो है, तो Marxism में आपको मार्क्स दिख रहा है ये, ठीक है। अब आप बोल रहे हो सर हमें तो हमारे पेपर के मार्क्स दिखते हैं बस, तो पेपर के मार्क्स के लिए भी ये आइडियोलॉजी समझो। कार्ल मार्क्स जो थे, ठीक है, कार्ल मार्क्स जो थे तो उन्हीं से, मतलब कार्ल मार्क्स को अगर आप जैसे हिस्ट्री देखोगे ना, पॉलिटिकल हिस्ट्री देखोगे अगर वर्ल्ड की, तो वर्ल्ड की पॉलिटिकल हिस्ट्री चले आ रही थी बढ़िया ऐसे, ठीक है, सीधे सीधे जा रही थी गुनगुनाते हुए अपना, तो पॉलिटिकल हिस्ट्री चले जा रही थी और कार्ल मार्क्स आए दुनिया में, ठीक है, स्वागत हुआ इनका, और इनके जो आइडियाज रहे उनके आइडियाज ने पॉलिटिकल हिस्ट्री को एक नया मोड़ दिया, ठीक है, पॉलिटिकल हिस्ट्री को एक नया मोड़ दिया। और किस सेंस में, जैसे एटीन नाइनटीन सेंचुरी की बात करें तो वहां से पॉलिटिकल हिस्ट्री को एक नया मोड़ दिया इन्होंने कि जो कैपिटलिज्म जो था, ठीक है, या फिर कह सकते हैं ये जो आइडियोलॉजी डोमिनेट कर रही थी, तो उसके लिए एक नया पैरेलल खड़ा किया। मतलब दो, मतलब बोलते हैं ना कि जब एक रहता है तो क्या रहता है, मोनोपोली रहती है, अपने हिसाब से चीजें चलती जाती है, लेकिन जब दो आते हैं तो दो के आने से कॉम्पिटिशन होता है, और वो कॉम्पिटिशन से क्या निकल के आता है कि लोगों को अलग अलग, मतलब कॉम्पिटिशन से लोगों को फायदा होता है अल्टीमेटली। तो वैसे ही एक आइडियोलॉजिकल कह सकते हैं पैरेलल खड़ा किया कार्ल मार्क्स ने। कार्ल मार्क्स की आइडियोलॉजी जो Marxism से जुड़ी हुई है, कार्ल मार्क्स को ही आप क्या समझना है यहाँ पे कि Marxism के बाद में जैसे अब जो आप सोशलिज्म शब्द सुनते हो, ठीक है, या फिर आप कम्युनिज्म जो सुनते हो, कम्युनलिज्म नहीं कह रहा हूं, कम्युनलिज्म रिलीजन वाला, कम्युनल जहां कम्युनल वाला शब्द आ जाएगा ना तो वो रिलीजियस, रिलीजन के बेसिस पे जो डिस्क्रिमिनेशन जो आप टेंथ क्लास में पढ़ के आए हो, ठीक है, तो वो कम्युनलिज्म नहीं, कम्युनिज्म कह रहे हैं। कम्युनिज्म मतलब कम्यून बनाना, ग्रुप बनाना, वो वाली जो आइडियोलॉजी है, तो वो सब मार्क्स और Marxism से जुड़ी हुई है, ठीक है। मार्क्स का आइडिया क्या था, तो बेसिकली अगर हम मार्क्स के आइडिया को ही समझे, ठीक, क्योंकि क्या होता है जैसे सोशलिज्म और कम्युनिज्म है ना, तो इसमें और भी थिंकर्स ने कंट्रीब्यूट किया, जैसे रॉबर्ट ओवन की बात कर लेते हैं हम, ठीक है, तो वो क्या होती चली गई आइडियोलॉजी और रिफाइन होते चले गई। लेकिन हम एकदम ग्राउंड लेवल पर अगर देखें तो कार्ल मार्क्स ने जो आइडिया दिया उसे Marxism कहा गया। अभी मैं कुछ आइडियाज दूंगा आपको, ठीक है, अगर मैं हुआ पॉसिबल कभी भविष्य में बुक लिखेंगे तो आप उसको क्या बोलोगे, दिगराजिज्म, ठीक है। तो उसी तरह से मार्क्स ने जो आइडिया दिए तो उन्हें Marxism के तौर पे समझा गया, उन पूरे पूरा का पूरा स्कूल वो जो है मार्क्सिस्ट स्कूल हो गया, ठीक है। अब देखो क्या है, तो कार्ल मार्क्स क्या बोलते हैं, he argued that the root cause of entrenched inequality was private ownership of economic resources. हाँ भैया, गौर फरमाओ इस चीज पे, क्या कि वो क्या कहते हैं कि जो इनइक्वालिटीज हैं सोसाइटी में, इनइक्वालिटीज हैं, अभी पढ़ के आए हम, सोशल लेवल पे, पॉलिटिकल लेवल पे, इकोनॉमिक लेवल पे इनइक्वालिटीज हैं। कार्ल मार्क्स ने भी इनइक्वालिटीज देखी और उस समय पे तो बहुत भयंकर इनइक्वालिटीज होती थी। क्यों? क्योंकि यूरोप में उस समय पे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया ही था, और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया था और क्या हुआ कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आने के बाद में क्या हुआ कि जो ओनर्स थे उन्होंने अंधाधुंध पैसा कमाया, ठीक है, बहुत पैसा कमाया उन्होंने, और जो वर्कर्स थे तो उनकी कंडीशन इंप्रूव नहीं हो रही थी। तो कार्ल मार्क्स ने क्या बोला कि ये जो एंट्रेंच्ड इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट करती है, ठीक है, वो क्यों है, ठीक है, the root cause of entrenched inequality was private ownership of economic resources. Economic resources में जैसे क्या आ जाएगा, फॉरेस्ट आ गए, इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक रिसोर्सेज में फॉरेस्ट आ गए, नेचुरल रिसोर्सेज आ गए, ठीक है, कोल आ गया, फैक्ट्री आ गई। तो जितने भी इकोनॉमिक रिसोर्सेज थे जहां से पैसा कमाया जा सकता था, उन सारे रिसोर्सेज पे क्या है, प्राइवेट ओनरशिप है।
इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जब हुआ ना, तो जैसे देखो कहानियां कनेक्ट करते चलो, आपको लिबरलिज्म के बारे में थोड़ा पढ़ के आ चुके हो फ्रीडम chapter में, तो आपको मैंने क्या बताया था, लिबरलिज्म फ्री मार्केट की बात करती थी। अब उस आइडियोलॉजी के हिसाब से जब फ्री मार्केट फ्री मार्केट चिल्लाया जाता तो जिन लोगों के पास पोटेंशियल थी ना, उन लोगों ने क्या कर लिया, यूरोप में अर्ली इंडस्ट्रियलाइजेशन पीरियड में, मतलब जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ ही था उस टाइम पीरियड में उन्होंने क्या कर लिया, सारे रिसोर्सेज अपने पास रख लिए, ठीक है, सारे रिसोर्सेज अपने पास रख लिए। देखो सीक्वेंस समझो तो धीरे धीरे मोनार्की जो है डिक्लाइन होते जा रही थी। मोनार्की के डिक्लाइन होने से जो कंजर्वेटिज्म था जो था, तो जो एक्सट्रीम राइटिस्ट आइडियोलॉजी थी, अच्छा सुनो मेरी बात थोड़ा सा एक बार और बेसिक्स ले लेते हैं, तो ये चीज मैं बताना भूल गया आपको। आ, एक हॉर्स शू जो है, हॉर्स शू कंसेप्ट चलता है। हॉर्स शू समझते हो ना, घोड़े की नाल बोलते हैं, ऐसी रहती है, तो उस हिसाब से आइडियोलॉजीज को डिफाइन किया जाता है। कुछ आइडियोलॉजीज को बोला जाता है लेफ्ट, ये लेफ्ट यहां लिख देते हैं हम, ठीक है, लेफ्ट, और कुछ आइडियोलॉजीज को बोला जाता है राइट, ठीक है, और कुछ आइडियोलॉजी R I G S T, ठीक है, कुछ आइडियोलॉजीज को मतलब ये यहां पे क्या हो जाएगा, एक्सट्रीम राइट हो जाएगा, ये एक्सट्रीम राइट राइट आइडियोलॉजी, ये हो जाएगी एक्सट्रीम लेफ्ट आइडियोलॉजी, ठीक है, और ये हो जाएगा सेंट्रिस्ट आइडियोलॉजी, ठीक है, ये हो जाता है सेंट्रिस्ट आइडियोलॉजी। ध्यान रहेगा, देखो मैं फुल फॉर्म नहीं लिख रहा हूं, मतलब शॉर्ट शॉर्ट फॉर्म में लिख दे रहा हूं, तो ये सेंट्रिस्ट आइडियोलॉजी हो जाती है, ठीक है। अब समझो तो आइडियोलॉजिकल स्कूल्स को अगर समझना है तो ऐसे समझना, तो एक्सट्रीम राइट की जब बात करते हैं हम, तो एक्सट्रीम राइट में जैसे क्या हो जाता है, कंजर्वेटिज्म, ठीक है, कंजर्वेटिज्म जो आइडियोलॉजी होती है, कंजर्वेटिज्म कैसे, तो आपने टेंथ क्लास में पढ़ा था कि पहले जब मोनार्की वगैरह रूल करती थी वो लोग क्या चाहते थे, सोसाइटी जैसी चल रही वैसी चलती रहे, कोई मेजर चेंज ना आए, ठीक है, जिन लोगों के मतलब जो राजा राजा से परिवार के जुड़े हुए जो लोग हैं उन लोगों के पास सारा इकोनॉमिक रिसोर्सेज हो, लोगों को freedom of speech and expression ना हो, तो वो कंजर्वेटिज्म जो एक्सट्रीम राइट आइडियोलॉजी हो जाती है, ठीक है, कंजर्वेटिज्म। उससे फिर जुड़ी हुई जैसे आप देखोगे तो राइटिस्ट आइडियोलॉजीज क्या हो जाती है, तो नेशनलिज्म एक राइटिस्ट आइडियोलॉजी हो जाती है, फासिज्म जो हो जाती है तो फासिज्म फिर वापस वही एक्सट्रीम राइट और राइटिस्ट के बीच में आ जाती है। अब आप एक्सट्रीम लेफ्ट की बात करोगे ना, तो पहले आइडियोलॉजी सिर्फ एक ही विंग पे चलती थी, फिर क्या हुआ, तो अगर आप जैसे देखोगे तो एक्सट्रीम लेफ्ट की आइडियोलॉजी यहां से ही स्टार्ट होती है कि कार्ल मार्क्स के आइडियाज पे जैसे कम्युनिज्म बना, कम्युनिज्म, Marxism, ये जो आइडियोलॉजीज आई है, ठीक है, तो ये एक्सट्रीम लेफ्ट हो गई है, सोशलिज्म लेफ्ट आइडियोलॉजी हो गई है। अब सेंटर में क्या है, तो सेंट्रिस्ट आइडियोलॉजी कौन सी हो गई, तो जैसे लिबरलिज्म जो है, ठीक है, जो लिबरलिज्म ना एक्सट्रीम लेफ्ट की बात करती है ना एक्सट्रीम राइट की बात करती है। तो इस तरह से आइडियोलॉजीज जो है ना, तो अब जैसे आप देखोगे कम्युनिज्म जो है, ठीक है, और कंजर्वेटिज्म जो है, तो ये दोनों एक दूसरे के एकदम अपोजिट हो गई है। जैसे आप अगर राइट में देखोगे तो कैपिटलिज्म जो है, अभी आगे पढ़ेंगे इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से, कैपिटलिज्म जो है तो राइटिस्ट आइडियोलॉजी हो जाती है। तो कैपिटलिज्म और सोशलिज्म एक दूसरे के अपोजिट है, ठीक है, एक्सट्रीम्स में आ गई है। और सेंट्रिस्ट आइडियोलॉजीज में क्या हो जाता है, जैसे लिबरलिज्म, तो ये आइडियोलॉजी क्या है, बीच में बैलेंस बनाए रखती है, जो दोनों आइडियोलॉजीज का लेन देन संभालती है, दोनों आइडियोलॉजीज के एट्रीब्यूट देखने को मिलेंगे। जैसे आप देखोगे तो मॉडर्न लिबरलिज्म जो है ना, तो उसमें आपको कुछ ट्रेड्स जो है मॉडर्न लिबरलिज्म में वो कैपिटलिज्म के भी देखने को मिलेंगे, कुछ ट्रेड्स जो है वो सोशलिज्म के भी देखने को मिलेंगे। मतलब ये जो मार्क्सिस्ट थॉट वाली आइडियोलॉजी होगी उसके भी और कंजर्वेटिव आइडियोलॉजीज के भी देखने को मिल जाएँगे। तो इस तरह से बैलेंस किसमें है? लिबरलिज्म में है, ठीक है। लेकिन अब जो आ, क्या कर क्या होता रहता है कि हर आइडियोलॉजी जो है अपना एरिया जो है अपना एरिया ऑफ ऑपरेशन बढ़ाना चाहती है, तो वो क्या करती रहती है, स्ट्रगल करती रहती है आइडियोलॉजीज अपने आप को एक्सपेंड करने के लिए, लेकिन वो एक दूसरे के अपोजिट पोल्स पे है, वो मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। ये कहानी ध्यान रखना, ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ग्रेजुएशन लेवल पे पढ़ाया जाता है, लेकिन आपको क्यों पढ़ा रहा हूं, क्योंकि आपका बेस वहाँ से बने, ठीक है। एक चीज एक्स्ट्रा भी पढ़ लोगे तो नुकसान नहीं होगा, फायदा ही होगा। चलो तो वापस आते हैं। तो यहाँ पे जैसे आईएज्म आइडियोलॉजी एक्सप्लेन करती है, हमने चार आइडियोलॉजी के पर्सपेक्टिव से देखेंगे। कार्ल मार्क्स की हम बात कर रहे थे कि उन्होंने Marxism की आइडियोलॉजी दी है, तो कार्ल मार्क्स क्या बोलते हैं, He argued that the root cause of entrenched inequality was private ownership of economic resources. Economic resources जो भी है समाज में उसकी प्राइवेट ओनरशिप, प्राइवेट ओनरशिप मतलब क्या है, तो मैंने आपको भी जैसे बताया कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जब हुआ तो उस इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद में क्या है, लिबरलिज्म आइडियोलॉजी उस समय के आसपास इवॉल्व कर रही थी। धीरे धीरे क्या होने लगा था, कंजर्वेटिज्म जो है, ठीक है, तो कंजर्वेटिज्म डिक्लाइन होते जा रही थी और सेंट्रिस्ट आइडियोलॉजीज में जैसे लिबरलिज्म इमर्ज हो रही थी। तो उस लिबरलिज्म में भी क्या है कि फ्री मार्केट की बात की गई। क्लासिकल लिबरलिज्म में क्या बात की गई थी, मैंने आपको समझाया था कि लोग बोलते थे मार्केट फ्री होना चाहिए। तो जो कैपिटलिस्ट माइंडसेट के लोग थे ना, उन लोगों ने क्या करना स्टार्ट कर दिया, सारे रिसोर्सेज अपने कब्जे में लेना चालू कर दिए। मतलब क्या होने लगा, private ownership of economic resources, economic resources का प्राइवेट ओनरशिप होने लगा। अब जब प्राइवेट हैंड्स में चले गए इकोनॉमिक रिसोर्सेज, तो उसके चलते क्या हुआ कि जो ओनर्स हैं वो तो बहुत पैसा कमा रहे थे, लेकिन जो वर्कर्स थे, वर्कर्स का एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था। दिन रात मेहनत कौन करेगा, वर्कर। प्रॉफिट आएगा, प्रॉफिट किसके पास जाएगा, ओनर के पास में। तो इस तरह से क्या है कि कार्ल मार्क्स यही आर्ग्यूमेंट देते हैं, argues that the root cause of entrenched inequalities, सामाजिक असमानताएँ अगर हैं तो वो इसी कारण से है क्योंकि प्राइवेट ओनरशिप जो है प्रॉपर्टी की वो गलत है, ठीक है। अब वो क्या बोलते हैं, तो because of this only the class of owners become wealthy. तो जो ओनर्स की क्लास है ना वो हमेशा वेल्दी देखने को मिलेगी आपको। कभी देखा है कि ओनर है कोई किसी कंपनी का, पैदल पैदल घूम रहा है बेचारा, खाने को नहीं उसके पास में, क्यों? क्योंकि कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है तो प्रॉफिट सबसे पहले प्रॉफिट पे ओनर का ही होता है, ठीक है। तो वो यही कहते हैं कि क्या आ, ये जो प्राइवेट ओनरशिप है तो इसी के चलते ओनर हमेशा वेल्दी रहते हैं, ठीक है। और वो वेल्दी जब रहते हैं, उनके पास जब पैसा रहता है ना, तो उस पैसे के चलते क्या होता है, उनके पास पॉलिटिकल पावर भी आती है। देखो कहानी को बहुत अच्छी तरह से समझना, आप अपने आजू बाजू जो चीजें चल रही हैं बहुत सारी चीजें कनेक्ट कर पाओगे। जो प्राइवेट ओनर रहेगा उसकी कंपनी प्रॉफिट कमाएगी, प्रॉफिट कमाएगी, उसके पास पैसा जाएगा, उस पैसे की मदद से मतलब ये सोसाइटी को और आप उन एटीन नाइनटीन सेंचुरी के टाइम पीरियड में जोड़ने की कोशिश करना थोड़ा सा कि उस समय जिसके पास पैसा होगा तो वो क्या करेगा, धीरे धीरे पॉलिटिकल पावर भी अपने पास लेगा। खुद पॉलिटिकल पावर नहीं लेगा तो वो इंफ्लुएंस करेगा, अपने लोगों को पॉलिटिक्स में बिठाएगा, ठीक है। तो वेल्थ आई, वेल्थ के साथ में क्या होगा, इंसान पॉलिटिकल पावर गेन करता है। वेल्थ के साथ में इंसान जब पॉलिटिकल पावर गेन करता है ना, तो वो पॉलिटिकल पावर गेन कर ली तो अब वो रूल्स रेगुलेशन कैसे बनवाएगा पता है, वो रूल्स रेगुलेशन ऐसे बनवाएगा जो उसके फेवर में हो, ठीक है। तो जब इंसान के पास में पॉलिटिकल पावर आ जाती है तो ही influences state policies and law for their benefit, ठीक है, and this could prove a threat to democratic government, ठीक है। डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट मतलब क्या कि एक ऐसी गवर्नमेंट जो वर्कर्स, ओनर्स सबको एक तरह से देखे, एक नजर से देखे, तो वो वैसी गवर्नमेंट फिर रह नहीं जाएगी। क्यों? क्योंकि अब जो वेल्दी इंसान है, ओनर है, उसके पास पॉलिटिकल पावर है, तो वो अगर इन्फ्लुएंस करेगा चीजों को तो वो लॉज भी ऐसे बनाएगा कि वर्कर हमेशा ही नीचे रहे। ये आर्ग्यूमेंट कौन देता है? कार्ल मार्क्स देते हैं। Marxism को समझ में आया ना, तो कार्ल मार्क्स की कहानी पूरी एक बार अच्छी तरह से समझो। उन्होंने बहुत लेजिटिमेट पॉइंट बोला था उस सिनेरियो के हिसाब से, उस समय पे जो चीजें एग्जिस्ट करती थी सोसाइटी में, उस चीज को देखते हुए उन्होंने क्या कहा, उन्होंने यही कहा कि प्राइवेट प्रॉपर्टी जो है, मतलब प्राइवेट ओनरशिप जो है इकोनॉमिक रिसोर्सेज की, उसके चलते ओनर्स वेल्दी बनते हैं। ओनर्स के पास पैसा आया तो उनके पास डिसीजन लेने की पावर भी आएगी, पॉलिटिकल पावर आएगी, और उस पॉलिटिकल पावर को फिर वो इस तरह से इस्तेमाल करेंगे कि उनकी वेल्दी बनने की जो पोजीशन है वो हमेशा वैसी ही रहे, वर्कर्स का भला कभी नहीं हो पाएगा, मार्क्स बोलते हैं, ठीक है। अब वर्कर्स का भला नहीं हो पाएगा, टेंशन हो गई वर्कर्स को। तो वर्कर्स ने यह भी पूछा कि कार्ल मार्क्स अंकल अब आप ये बताओ कि कैसे भला होगा, ठीक है, तो फिर सॉल्यूशन क्या है? प्रॉब्लम तो आपने बता दी, हम आपकी प्रॉब्लम से एग्री भी करते हैं। देखो ये आइडियोलॉजी को आप रिलेट करना, ठीक है, आज भी कनेक्ट करना आप, लेकिन अब क्या है, जैसे हम देखते हैं, मैंने आपको बताया ना कि दोनों आइडियोलॉजीज जो है, जैसे अगर आ, कह सकते हैं लेफ्ट आइडियोलॉजी इधर है, एक्सट्रीम लेफ्ट, और इधर एक्सट्रीम राइट है, ठीक है, एक्सट्रीम राइट है, तो अब क्या होता है कि दोनों आइडियोलॉजीज के बीच में एक सेंट्रिस्ट आइडियोलॉजी डेवलप हो जाती है। तो आज सोसाइटी जो है ना, आज सोसाइटी मोर और लेस सेंट्रिस्ट आइडियोलॉजी पे भी काम करती है। तो ओनर्स ऐसा नहीं कि वर्कर्स को एकदम बोल देना कि पानी भी नहीं पीने दूंगा, काम कर, ठीक है। आज हम क्या देखते हैं कि वो प्रॉफिट शेयरिंग वर्कर्स के साथ भी होती है, ऐसा नहीं है, ठीक है। लेकिन ये एक्सट्रीम सिचुएशंस की बात करें, जो एक्सट्रीम सिचुएशंस एग्जिस्ट करती थी अर्ली इंडस्ट्रियलाइजेशन पीरियड में, तो जो कार्ल मार्क्स ने देखा उसे ही उन्होंने लिखा, उन्होंने, उन्होंने उसी चीज को बताया, ठीक है। तो चलो वापस कहानी पे आते हैं। तो कार्ल मार्क्स से फिर यह भी पूछा गया कि सोल्यूशन क्या है। तो according to Marxist and socialist, ठीक है, मार्क्स के ही थॉट पे आगे और बिल्डअप करते चले गए और थिंकर्स आए, जैसे रॉबर्ट ओवन वगैरह का नाम बताया मैंने, तो वहीं से फिर सोशलिज्म, सोशलिस्ट आइडियोलॉजी भी निकली, तो वो थिंकर्स को सोशलिस्ट कहा गया। तो मार्क्सिस्ट और सोशलिस्ट के हिसाब से उन लोगों ने क्या कहा कि to tackle inequality in society we need to go beyond providing equal opportunities and try to ensure public control over essential resources and forms of property, ठीक है। ये चीज समझो अब, ये चीज क्या है कि कार्ल मार्क्स से बोलते हैं, सोल्यूशन क्या देते हैं, बोला कि प्राइवेट ओनरशिप है, उसी कारण सारी समस्या है। तो कार्ल मार्क्स क्या बोलते हैं कि ये इनइक्वालिटीज को अगर खत्म करना है तो हमें क्या करना होगा, we need to go beyond equal opportunity. तो सिर्फ इक्वल अपॉर्चुनिटी देने से कुछ नहीं हो जाएगा, ठीक है। इक्वल अपॉर्चुनिटी दोगे तो भी उस इक्वल अपॉर्चुनिटी में हमेशा डोमिनेट ओनर्स ही करेंगे, प्राइवेट प्रॉपर्टी जो है, कैपिटलिस्ट जिन्हें कहा है वही करेंगे, ठीक है। तो कार्ल मार्क्स क्या बोलते हैं कि इक्वल अपॉर्चुनिटी के साथ साथ में क्या करना होगा, we are required to try and ensure public control over essential resources and forms of property, ठीक है। तो बोलते हैं कि पब्लिक कंट्रोल होना चाहिए, प्राइवेट मतलब प्राइवेट कंट्रोल नहीं होना चाहिए, प्राइवेट ओनरशिप नहीं होना चाहिए, पब्लिक कंट्रोल होना चाहिए, ठीक है।
अब जरा दो मिनट के लिए रुको और रिलेट करो कंसेप्ट को। कैसे रिलेट करोगे आप? तो कार्ल मार्क्स क्या बोलते हैं? कार्ल मार्क्स जो आ, मतलब जो एक्सट्रीम फॉर्म होता है Marxism का, जैसे हम कम्युनिज्म की अगर बात करते हैं तो कम्युनिज्म में सीधा सा बोलते हैं कि प्राइवेट प्रॉपर्टी की जो ओनरशिप है, private ownership is the root cause of problems, therefore worker workers should overthrow the private owners. ठीक है, सीधी सी बात बोलते थे कि ये उठा के पटको जो प्राइवेट ओनर्स हैं उनको, and worker should took over the क्या कह सकते हैं, worker should took over the factories, factories वगैरह पे वर्कर्स को टुक ओवर कर लेना चाहिए। और इस सेंस में क्या हो जाएगी कि जो एसेंशियल रिसोर्सेज हैं उनके ऊपर क्या हो जाएगा, पब्लिक कंट्रोल हो जाएगा। ठीक है, और जब पब्लिक कंट्रोल होगा तो जो काम कर रहे हैं वो अपने हिसाब से अपना अपना हिस्सा ले लेंगे। ठीक है, ये किसने कहा? ये कार्ल मार्क्स ने कहा, ये Marxism से जुड़ा हुआ है, इस चीज को आप कम्युनिज्म से जोड़ सकते हो। अब अब एक जो डाउट आता है ना, बहुत भयंकर डाउट आता है बच्चों को कि सर कम्युनिज्म में और सोशलिज्म में आप डिफरेंस बता दो एक लाइन में बस। ठीक है, अब समझना, तो कम्युनिज्म में क्या बात की जाती है कि सारा सब कुछ पब्लिक कंट्रोल होना चाहिए, और सोशलिज्म कम्युनिज्म से थोड़ा सा ऊपर हटके क्या आ जाता है, बोलता है कि पब्लिक क्या संभालेगी, इसके लिए गवर्नमेंट होना चाहिए, लेकिन गवर्नमेंट का काम क्या होना चाहिए कि वो पब्लिक कंट्रोल को मैनेज करे, बस। आगे समझ में समझ लो, देखो बेसिक्स बता रहा हूं, बहुत ही आपको कहीं कहीं बुक में नहीं मिलेंगे, कोई नहीं बताएगा कि कम्युनिज्म और सोशलिज्म डिफरेंस कहां आ जाता है। लोग ग्रेजुएशन कर लेते हैं, पीएचडी कर लेते हैं, लेकिन कभी-कभी गफला जाते हैं उस चीज में। एक लाइन में अगर समझना है चीजों को तो कम्युनिज्म एक्सट्रीम फॉर्म होता है Marxism का, जिसमें बात की जाती है कि पब्लिक कंट्रोल ही रहना चाहिए चीजों पे पूरा का पूरा। ठीक है, लेकिन सोशलिज्म थोड़ा सा क्या हो जाता है, मॉडरेट हो जाता होता है कि पब्लिक कंट्रोल रहेगा, लेकिन उस पब्लिक कंट्रोल को मैनेज करने के लिए गवर्नमेंट बना दो। अब जरा आप इस चीज को रिलेट करो, क्लास नाइन्थ से पुराने दिनों में जाओ अपने, आप ध्यान करोगे तो रशिया में रेवोल्यूशन आता है। ठीक है, लेनिन वगैरह रेवोल्यूशन लाते हैं, रशियन रेवोल्यूशन जो आता है फरवरी अक्टूबर वाला, तो उसमें क्या बात की जाती है, वो गवर्नमेंट की ही बात करते हैं कि गवर्नमेंट बनना चाहिए। आइडियाज जिससे वो इंस्पायर थे तो वो मार्क्सिस्ट आइडिया थे, कम्युनिस्ट आइडिया थे, ठीक है, लेकिन उन आइडिया से इंस्पायर होने के बावजूद भी उन्होंने गवर्नमेंट बनाई है कि जो पब्लिक कंट्रोल होगा रिसोर्सेज का उसको मैनेज करने के लिए। तो वो सोशलिज्म का एग्जांपल है। कोई भी कंट्री आज एक्सट्रीम आइडियोलॉजी को फॉलो नहीं करती है। ठीक है, रशिया पूरी तरह से कम्युनिस्ट नहीं है। क्यों नहीं है रशिया पूरी तरह से कम्युनिस्ट? क्योंकि रशिया में आप क्या देखते हो, क्योंकि रशिया में आप ये देखते हो कि आ, वहां पे कैपिटलिस्ट आइडियोलॉजी के लोग भी एग्जिस्ट करते हैं, मतलब गवर्नमेंट क्या है, फैक्ट्रीज वगैरह को फ्री मार्केट भी देके रखा है, पूरी तरह से पब्लिक कंट्रोल नहीं है। ठीक है, तो वो अपने आप को सोशलिस्ट कम्युनिस्ट बोलेगा, लेकिन एक्सट्रीमली है नहीं वो, वहां पे भी कैपिटलिस्ट एलिमेंट देखने को मिल जाएगा। मतलब फ्री मार्केट, कैपिटलिज्म का मेन कोर कंसेप्ट क्या होता है कि फ्री मार्केट होना चाहिए। तो फ्री मार्केट आपको रशिया में भी देखने को मिलेगा, उतना फ्री नहीं होगा जितना अमेरिका में होगा। अब अमेरिका अपने आप को अगर हार्डकोर कैपिटलिस्ट बोल रहा है ना, तो ऐसा नहीं कि वहां पे सब मार्केट के हिसाब से, डिमांड और सप्लाई के हिसाब से ही चीजें चलती है। वहां पे भी वेलफेयर पॉलिसी रहती है गवर्नमेंट की, जो सोशलिज्म में बात की जा रही है कि गवर्नमेंट ध्यान रखे जनता का। ठीक है, तो अमेरिका की जो गवर्नमेंट होगी जो कैपिटलिस्ट बोल रही है अपने आप को, लेकिन एक्सट्रीम वो कैपिटलिज्म भी नहीं है वहां पे। ठीक है, वहां पे भी वेलफेयर स्टेट का कंसेप्ट देखने को मिलेगा।
जहाँ लोगों का ध्यान इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है रिसोर्सेज का, या फिर कह सकते हैं कि मार्केट को गवर्नमेंट रेगुलेट कर रही है, फ्री मार्केट पूरी तरह से नहीं है, मार्केट को गवर्नमेंट रेगुलेट अमेरिका में भी करते देखने को मिलेगी। आगे समझ में? तो कोई भी आइडियोलॉजी एक्सट्रीम कहीं नहीं होती, ये चीज ध्यान रखना, आप ध्यान रखोगे। चलो आगे देखो, तो सॉल्यूशन समझ में आया। देखो मार्क्स की आइडियोलॉजी समझाते समझाते दुनिया भर की कहानी बता दी मैंने, तो मैं एक बार रिकैप करवा दूँगा, घबराओ मत, ठीक है। तो ये समझ में आया कि उन्होंने इनइक्वालिटीज को खत्म करने के लिए क्या सोल्यूशन दिया। अब सवाल ये आता है कि इन्होंने जो आइडिया दिया तो इसकी एक्सेप्टेबिलिटी कितनी थी सर, क्या लोग इस आइडिया से इन्फ्लुएंस हुए? ठीक है, उस समय पे लोग इन्फ्लुएंस हुए, रेवोल्यूशन आए, रशिया में आपने रेवोल्यूशन देखा, ठीक है, उस समय पे रेवोल्यूशन आए और रशिया में जैसे रेवोल्यूशन देखा भी आपने, तो उस समय पे एक्सेप्टेबिलिटी थी, लेकिन लेटर ऑन क्या हुआ कि ये जो आइडिया जैसा दिया गया Marxism, ठीक वैसा का वैसा एक्सेप्ट नहीं किया गया, लोगों ने कहीं क्या मतलब फैक्ट्री को पलटा नहीं था पूरा का पूरा, ठीक है, वायलेंट इरप्शन मतलब आपको वायलेंट इंसिडेंट्स भी देखने को मिलेंगे, लेकिन फिर आप जैसे देखोगे तो Marxism को थोड़ा मॉडिफाई करके क्या कर दिया, सोशलिज्म की तरह अडॉप्ट किया रशिया ने, मतलब गवर्नमेंट रखी, गवर्नमेंट एलिमिनेट नहीं करी। तो ये जो आइडियाज थे डिबेटेबल रहे, आज भी डिबेटेबल है, उस समय पे भी मॉडिफाइड वर्जन देखने को मिले, सारी चीजें नहीं, तो एक्सेप्टेबिलिटी थी भी और एक्सेप्टेबिलिटी मॉडिफाइड वे में थी, ठीक है, आया समझ में? इसकी सिग्निफिकेंस क्या है इस आ, मतलब ये जो दूसरा एक कह सकते हैं ऐसा आइडियोलॉजिकल स्कूल आने का, तो अब इसे आप chapter से रिलेट कर लो, ठीक है। अब दो मिनट के लिए chapter से रिलेट करो, फिर मैं आपको एक साथ पूरा रिवाइज करा दूँगा। chapter से कैसे रिलेट करेंगे कि आपने Equality जब पढ़ना चालू किया तो आपको ये पता चला कि इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट करती है, तो वो जो इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज थी ना, तो उन इनइक्वालिटी इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज को अलग अलग लोगों ने, अलग अलग थिंकर्स ने अपने अपने हिसाब से खत्म करने का तरीका बताया, ठीक है। तो अब वो इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज को खत्म करने का एक तरीका Marxism के हिसाब से भी देखा गया है, मार्क्सिस्ट थ्योरिस्ट जो थे उनके हिसाब से भी देखा गया कि उनका क्या मानना है कि कैसे इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज को खत्म किया जा सकता है। तो ये एक तरीका दिया उन्होंने, ठीक है, और इस तरीके की मतलब ये जो उन्होंने तरीका दिया तो उसकी एक्सेप्टेबिलिटी थी, मॉडिफाइड वे में थी, डिबेटेबल भी रहा सारी चीजें, लेकिन इसकी सिग्निफिकेंस ये रही कि उस समय जो वर्ल्ड था तो वर्ल्ड को एक और नजरिया मिल गया देखने का, सोचने का, समझने का। आ गया समझ में? So this was all about Marxism. जल्दी से दो मिनट में पूरा रिवाइज करते देखो। कार्ल मार्क्स की आइडियोलॉजी है Marxism, ठीक है, उनके बाद में जो उन्होंने मतलब थॉट्स उन्होंने देखे वो बताया, तो उन्होंने क्या बोला कि रूट कॉज क्या है सोसाइटी में इनइक्वालिटीज का, कि प्राइवेट ओनरशिप है रिसोर्सेज की, ठीक है, इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज को ओन कर करके बैठा है प्राइवेट ओनर्स, वो प्राइवेट ओनर्स ओन करके बैठ जाए वो भी ठीक है, लेकिन वो पूरा प्रॉफिट अपनी जेब में रख लेते हैं, वो वेल्दी बनते जा रहे हैं। वो जब वेल्दी बनते हैं तो उसके चलते क्या होता है, उनके पास में पॉलिटिकल पावर आती है, उनके पास में जब पॉलिटिकल पावर आती है तो पॉलिटिकल पावर से क्या करते हैं, स्टेट को इन्फ्लुएंस कर देते हैं, मतलब वो गवर्नमेंट को भी अपने पॉकेट में डाल लेते हैं, पैसा है तो गवर्नमेंट भी है, ठीक है। देखो ये चीजें आज भी आपको लगती है कहीं ना कहीं रिलेटेबल, ठीक, मैं वही कहता हूं कि आइडियोलॉजीज को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, समाज को समझ जाओगे आप, ठीक है, एक एनलाइटेंड बुद्धा बन जाओगे आप, ठीक। अब क्या होता है कि यही चीज उन्होंने बताई कि वो इन्फ्लुएंस करती है स्टेट पॉलिसीज को, ठीक है, वो वेल्दी क्लास इन्फ्लुएंस करती है, पॉलिटिकल पावर अपने पास ले लेती है, जिसके चलते वो सारे डिसीजंस अपने फेवर में रखना चाहती है। एक्सप्लॉइट किसको करना चाहेगी? वर्कर्स को। जैसे बहुत अच्छा एग्जांपल, ठीक है, मुझे पता नहीं कितने लोग एग्री करोगे नहीं करोगे, लेकिन समझना इस चीज को कि फार्म प्रोटेस्ट क्यों चल रहा है, क्योंकि जो लोअर स्ट्रेटा है, ठीक है, वो ये बोल रहा है कि जैसे आप क्या कर रहे हो, प्राइवेटाइज कर दोगे चीजों को, वेल्दी ओनर, वेल्दी जो बन रहे हैं ओनर्स, ठीक है, वो क्या करने की कोशिश करते हैं, वो डिसीजंस ऐसे दिलवाने की कोशिश करते हैं कि पावर किसके पास रहे, पावर जो है वो ओनर्स के पास में रहे, पावर जो है वो कैपिटलिस्ट क्लास के पास में रहे। और इसी कारण से क्या होता है, वर्कर्स जो है वो एक्सप्लॉइट होते हैं, तो कभी-कभी प्रोटेस्ट भी करते हैं वर्कर्स। आया समझ में, कनेक्ट कर पा रहे हो? ठीक। तो एक पॉइंट हमारा ये रह भी गया था कि economic inequalities leads to social inequalities. अब क्या होता है कि सोसाइटी में जब इस तरह की इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज आती है ना, तो फिर सोसाइटी में इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज के साथ साथ सोशल इनइक्वालिटीज भी आ जाती है। मतलब कि आ, कम पैसा और ज्यादा पैसा जब बटा रहता है सोसाइटी में इस तरह से, तो जो कम पैसे वाले लोग हैं उनको उनकी पोजीशन जो है, उनकी पावर जो है वो भी हमेशा नीचे ही रहती है, उनको समाज में हमेशा नीचे ही रखा जाता है, ठीक है। तो वो जो कस्टम प्रिविलेजेस डेवलप होते हैं कि अपर कास्ट के लोगों के पास में, क्योंकि अपर कास्ट के लोग रूलर्स हुआ करते थे, तो उन्होंने क्या कर दिया, लोअर कास्ट के लोगों को कभी उस पोजीशन तक ही नहीं पहुंचने दिया, तो इस कारण भी उनके ऊपर डोमिनेशन होता है, ठीक है, ये पॉइंट था। तो अब ये जो पूरी समस्या बताई मार्क्स ने, तो उसका सोल्यूशन क्या दिया कि सोल्यूशन एकमात्र ये है कि हमें इक्वल अपॉर्चुनिटी के साथ साथ क्या करना होगा, पब्लिक कंट्रोल इंश्योर करना होगा, किस चीज का, एसेंशियल रिसोर्सेज का और प्रॉपर्टी का, ठीक है। So this was all about Marxism. मजा आया नहीं आया बताना कमेंट सेक्शन में। अब इसी तरह से नेक्स्ट आइडियोलॉजी हम लगे लगाए किसको देखेंगे, लिबरलिज्म को। मतलब ये एक्सट्रीम लेफ्ट थी, लेकिन हमें कुछ सेंटर पॉइंट सोच के चलना है, क्योंकि मैंने बताया ना इसकी एक्सेप्टेबिलिटी पूरी तरीके से नहीं थी, कुछ लोग डिसएग्री भी करते थे। तो लिबरलिज्म जो आइडिया निकल के आया वो क्या है, लिबरलिज्म आप पहले भी पढ़ चुके हैं, हम इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से उसको और अच्छी तरह से देखेंगे, कैपिटलिज्म के पर्सपेक्टिव से मैं आपको जोड़ के दिखाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो अब इंपॉर्टेंट चीज सुनते जाओ, magnet brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए magnet brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.